Good morning students, I am Dr.Loni Lokwani, Associate Professor, Department of Chemistry, Government College, Kota. आज का हमारा टॉपिक है stereochemistry, जो कि कंटिन्यूसली चल रहा है त्रिविम रसायन B.Sc Part-1 के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पेपर सेकंड के अंतर्गत आता है। इसके अंतर्गत हम आज स्टडी करेंगे पहले प्रॉपर्टीज ऑफ इनेंशियोमर्स, प्रतिबिंब रूपों के गुण, फिर उसके बाद कुछ अन्य हम उसके एग्जाम्पल्स देखेंगे। जो प्रतिबिंब रूप होते हैं उनके जो कैरेक्टर्स होते हैं जनरली सेम होते हैं, जैसे गलनांक व क्वथनांक समान होते हैं उनके, melting point and boiling point, solubility भी समान होती है, विलेयता का गुण भी उनमें समान होता है। पर कुछ प्रतिबिंब रूप मिरर इमेजेस जो होते हैं, वो जो मिरर इमेजेस पेयर है उनकी स्मेल या गंध भिन्न भिन्न होती है। जैसे मेंथॉल हमने लिया, माइनस मेंथॉल है, एल मेंथॉल है तो उसमें ताज़ा पुदीने जैसी स्मेल आती है, जबकि प्लस या डी मेंथॉल हम लेंगे तो उसकी स्मेल अच्छी नहीं आती है। ऐसे ही लिमोनिन में ऑरेंज की स्मेल आती है, नारंगी की गंध होती है प्लस लिमोनिन में, और माइनस लिमोनिन एल वाला लिया तो उसमें सिट्रस नींबू के समान जो है उसकी स्मेल होती है, गंध होती है। और इनके जो ऑप्टिकल कैरेक्टर्स हैं, प्रकाशिक गुण जो है वो समान परंतु विपरीत दिशा में होते हैं, समान होते हैं परंतु विपरीत दिशा में होते हैं। जैसे अगर आ, कोई एक जो है समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को दाहिनी ओर थीटा डिग्री घुमाता है तो उसका मिरर इमेज उसे बाईं ओर थीटा डिग्री के लिए घुमा देगा, अर्थात एक प्लस थीटा है तो दूसरा जो है उसका माइनस हो जाएगा। तो उनके ऑप्टिकल कैरेक्टर्स या प्रकाशिक गुण समान एवं अपोजिट या विपरीत होते हैं। Now some important examples of optical isomerism. प्रकाशिक समावयता के कुछ हम अगर एग्जाम्पल्स देखें तो उसमें फर्स्ट लेंगे हम compounds containing one chiral centre और वन एसिमेट्रिक कार्बन। हम पहले पढ़ चुके हैं कायरल सेंटर्स क्या होते हैं, प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था कायरलिटी के बारे में, जिसमें कि चारों वैलेंसीज जो है डिफरेंट डिफरेंट समूहों या परमाणुओं से जुड़ी हो तो ऐसे कार्बन परमाणु जो है कायरल जो है परमाणु कहलाते हैं, कायरल सेंटर कहलाते हैं। स्टीरियोजेनिक सेंटर भी कहा जाता है, कायरल सेंटर भी कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल बहुत अच्छा है लैक्टिक एसिड। जैसा यहाँ एग्जाम्पल है C H C double O H O H C H three C H O H C double O H. तो यहाँ C H three methyl group है, हाइड्रोजन है, सी डबल एच कार्बोक्सिलिक और ओ एच। तो चारों डिफरेंट ग्रुप्स हैं तो ये ये वाला कार्बन जो कहलाएगा वो कायरल सेंटर कहलाएगा। अब इसका मिरर इमेज देखें। मिरर इमेज मीन्स कि एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोज किए जा सकते हो, जिसे अध्यारोपित किए जा सकते हो। तो ये डी लैक्टिक अम्ल है और ये एल लैक्टिक अम्ल है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी एंड लीवो रोटेटरी। तो इसमें दोनों एक दूसरे के जो है मिरर इमेज कहलाते हैं। तो इसमें जो लैक्टिक एसिड है उनके मेनली तीन तरह से वो पाए जाते हैं। डी वाला जो लैक्टिक अम्ल है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, उसे प्लस लैक्टिक एसिड कहा जाता है। तो डेक्स्ट्रो हमेशा जो है घड़ी की दिशा में वो घुमाएगा समतल ध्रुवित प्रकाश को, प्लेन पोलराइज लाइट को वो हमेशा क्लॉकवाइज जो है घुमा देगा, उसे डी या प्लस लैक्टिक एसिड से डिनोट करेंगे। सेकेंड एल या माइनस लैक्टिक अम्ल, जो कि समतल ध्रुवित प्रकाश को बाईं ओर या एंटी क्लॉकवाइज घुमा दे। प्लेन पोलराइज लाइट को अगर वो लेफ्ट साइड में या एंटी क्लॉकवाइज जो है उसको घुमा दे तो उसे लीवो रोटेटरी या माइनस लैक्टिक अम्ल कहा जाता है। अब इसमें एक थर्ड उसका जो है फॉर्म और पाया जाता है, तीसरा रूप पाया जाता है जिसे डीएल बोला जाता है, मीन्स प्लस माइनस, या फिर उसे बोला जाता है रेसिमिक, रेसिमिक लैक्टिक अम्ल, जो कि बाह्य प्रतिकार के कारण जो है समतल ध्रुवित प्रकार को, प्रकाश को किसी भी दिशा में नहीं घुमाता, प्लेन पोलराइज लाइट को किसी भी डायरेक्शन में नहीं घुमा पाता, उसे रेसिमिक लैक्टिक अम्ल कहा जाता है। It means यह ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है, ध्रुवण अघूर्णक होता है। तो इस तरह से इसके तीन रूप पाए जाते हैं। और ऐसे ही दूसरे कंपाउंड्स भी हैं जिसमें कि एक एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु होता है, मीन्स कायरल सेंटर है, और ये तीनों रूपों में पाए जाते हैं। उनके एग्जाम्पल्स कुछ इस प्रकार हैं। अल्फा अमीनो प्रोपिनोइक एसिड, जैसे इसमें भी डिफरेंट चार, चारों ग्रुप है। Alpha amino propanoic acid, two chlorobutane C H three C H C L C two H five, two butanol C H three C H O H C two C two, two butanol. Next is glyceraldehyde C H two O H C H O H C H O, malic acid C H two C double O H C H O H C double O H. तो यहाँ पे ये कायरल सेंटर है, यहाँ पर ये है, सब में स्टार जहाँ लगा हुआ है वो कायरल सेंटर है कार्बन। नेक्स्ट is सक्रिय amyl alcohol, active amyl group, valeric acid C H three C H C two H five C double O H.
तो इस तरह से एंड मैंडेलिक एसिड तो इस तरह से ये कुछ एग्जांपल्स हैं जो कि तीनों रूपों की इसमें हम तीनों रूप पाए जाते हैं dextro levo and racemic D L and D L plus minus means racemic next is chiral and achiral molecules with two stereogenic centre दो स्टीरियोजेनिक केंद्र युक्त कायरल व एकायरल अणु। अब इसमें जो है दो स्टीरियोजेनिक सेंटर हो तो उसके समय उसमें भी हम, उसको भी हम डिवाइड कर सकते हैं यदि वो समान है। दोनों सेंटर्स अगर समान है तो molecules containing two identical stereogenic centre तो इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है टार्ट्रिक एसिड। दो समान स्टीरियोजेनिक केंद्र वाला मॉलिक्यूल जो है, अणु है, वो टार्ट्रिक एसिड है। C double O H C H O H C H O H C double O H. अब ये जो कार्बन है जिसपे कि स्टार लगा है और यहाँ पे ये जो कार्बन है, यहाँ स्टार लगा है, दोनों कायरल सेंटर्स है और दोनों के जो डिफरेंट चारों तरफ़ जिससे वो घिरा हुआ है, चारों वैलेंसीज से जो डिफरेंट ग्रुप्स जुड़े हुए हैं, दोनों में बिल्कुल सिमिलर है, समान है। तो ये इसमें आइडेंटिकल स्टीरियोजेनिक सेंटर्स में आएगा, जिसमें कि सभी समान समूह आमने सामने हो और समान समूह विपरीत दिशा में हो। यदि हम दोनों के उनके मिरर इमेजेस के साथ देखें तो हमें जो डिफरेंट स्ट्रक्चर्स मिलेंगे वो इस तरह से होंगे। टार्ट्रिक एसिड के स्ट्रक्चर है ये, first, second, third and fourth. अगर फ़र्स्ट सेकंड को हम देखेंगे तो यहाँ पे C H O H C double O H और यहाँ हाइड्रोजन इस साइड है C H O H C double O H. अब ये अगर दूसरा स्ट्रक्चर भी इसी तरह से, अगर सेकंड स्ट्रक्चर को फ़र्स्ट के ऊपर सुपर इम्पोज या अध्यारोपित किया जाए तो वो हो सकता है। तो ये डी है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, मतलब क्लॉकवाइज जो घुमा दे, और ये है लीवो रोटेटरी जो प्लेन पोलराइज लाइट को, जैसा कि हमने पहले बताया था, वो एंटी क्लॉकवाइज घुमाए, मतलब बाईं ओर घुमा दे, ये दाईं ओर घुमा दे, वो डेक्स्ट्रो होता है। अब थर्ड वाला जो है, इसमें दोनों OH ग्रुप्स एक तरफ़ है, C H O H C double O H, और इधर भी दोनों OH ग्रुप एक तरफ़ है, दोनों H group एक तरफ़ है। तो ये थर्ड एंड फोर्थ इस तरह की संरचना इसमें उपस्थित है। तो हम देखेंगे कि थर्ड और फोर्थ जो है, इनमें कोई बहुत, इनमें कोई भी अंतर नहीं है। तो थर्ड को अगर हम घुमा दें, इस तरह से इसको रोटेट करें, यहाँ से करें तो OH इधर आ जाएगा और ये OH इधर आ जाएगा। अगर रोटेट करें तो हमें फोर्थ प्राप्त हो जाएगा। तो इसलिए इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। अगर फोर्थ को हम इस तरह से घुमाएँ तो OH इधर आ जाएगा और ये OH इधर आ जाएगा, तो ये वाला रूप प्राप्त होगा। तो फोर्थ को घुमाकर हम थर्ड प्राप्त करते, कर सकते हैं। तो ये भी एक दूसरे पर अध्यारोपित किए जा सकते हैं। तो it means ये एक ही टाइप के जो है, एक ही रूप है।
और इनमें जो है एक प्लेन ऑफ सिमेट्री पाई जाती है, सममिति तल होता है जिसके कि दोनों ओर के जो पार्ट होते हैं एक दूसरे के मिरर इमेज होते हैं। तो ये रूप जो कहलाता है वो मीजो रूप कहलाता है। ये जो रूप है दोनों, ये मीजो फॉर्म या मीजो रूप कहलाते हैं। और ये किससे बनते हैं? आंतरिक प्रतिकार, इंटरनल कंपेंसेशन के कारण ये ऑप्टिकली इनएक्टिव ध्रुवण ध्रुवण अघूर्णक होता है। तो किसी भी अणु के आधे भाग के प्रकाशीय गुणों का दूसरे आधे भाग द्वारा नष्ट हो जाना इंटरनल कंपेंसेशन या आंतरिक प्रतिकार कहलाता है, क्योंकि वहाँ नष्ट हो जा रहे हैं, इसीलिए वो जो है ध्रुवण अघूर्णक होता है। तो टार्ट्रिक एसिड जो है इसमें एक एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु के प्रकाशिक या ऑप्टिकल कैरेक्टर्स या प्रॉपर्टीज जो हैं उसके दूसरे एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु के विपरीत प्रकाशिक गुण के कारण नष्ट होने के कारण पूरा मॉलिक्यूल जो है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव, जैसा कि अभी बताया, ध्रुवण अघूर्णक हो जाता है। तो इस तरह से ये इसका एग्जाम्पल है बहुत अच्छा, टार्ट्रिक एसिड। अब मीजो आपने वर्ड सुना, तो मीजो और रेसिमिक, पहले हमने रेसिमिक बताया था, तो मीजो और रेसिमिक में क्या अंतर होता है? Difference between meso and racemic compounds. अब मीजो और रेसिमिक दोनों में ही कायरल सेंटर होते हैं और ध्रुवण अघूर्णक ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं, फिर भी इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। जैसे मीजो जो है एक ही कंपाउंड होता है, जैसे हमने देखा अभी एग्जांपल टार्ट्रिक एसिड एक ही कंपाउंड है पर उसमें दो कायरल सेंटर्स थे, जबकि रेसिमिक जो होता है वो दो कंपाउंड्स का मिश्रण होता है, मिक्सचर ऑफ टू कंपाउंड्स। अब मीजो कंपाउंड जो है उसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री पाई जाती है, सममिति का तल पाया जाता है, जबकि रेसिमिक मिक्सचर होता है तो उसके दोनों कंपाउंड्स जो हैं उनमें कोई भी सिमेट्री नहीं पाई जाती और दोनों ही ऑप्टिकली एक्टिव ध्रुवण घूर्णक होते हैं। जबकि मीजो कंपाउंड्स जो होते हैं उनमें इंटरनल कंपेंसेशन, आंतरिक प्रतिकार के कारण ध्रुवण अघूर्णता मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिविटी आ जाती है, जबकि रेसिमिक जो मिश्रण होता है, रेसिमिक कंपाउंड्स का जो मिक्सचर होता है उसमें एक्सटर्नल प्रतिकार, एक्सटर्नल कंपेंसेशन या बाह्य प्रतिकार के कारण जो है ऑप्टिकली इनएक्टिविटी, ध्रुवण अघूर्णकता आ जाती है। जैसे इसके एग्जाम्पल देखेंगे हम कुछ। Alpha alpha dash dimethyl succinic acid, C H C double O H, C H three C H, C H three C double O H, ये दो इसमें कायरल सेंटर्स हैं। Second is alpha alpha dash dibromosuccinic acid, C C H C double O H B R and C H B R C double O H, इसमें भी दो कार्बन हैं, दोनों कायरल सेंटर्स हैं। Two three dibromo butane, C H three C H B R C H B R C H three and two three butane diol, C H three C H O H C H O H C H three. तो ये इस, आ, कुछ एग्जाम्पल्स हैं इनकी। अब नेक्स्ट है Compounds containing two dissimilar stereogenic centres. अभी तो हमने देखा वो सिमिलर थे दोनों के कायरल सेंटर्स, अब जो है डिसिमिलर मतलब अलग-अलग असमान हो, अर्थात दो असमान स्टीरियोजेनिक केंद्र वाले यौगिक, अर्थात इन्हें बोला जाता है विवरिम समावयवी, डायस्टीरियोमर्स। अगर वो डिफरेंट ग्रुप्स, डिफरेंट है कायरल सेंटर्स, डिफरेंट मतलब कि उनके चारों जो वैलेंसीज है वो डिफरेंट ग्रुप से जुड़ी हो, दोनों के सिमिलर नहीं हो ग्रुप्स, तो उन्हें बोला जाता है डायस्टीरियोमर्स और इस समावयता को बोला जाता है डायस्टीरियोमेरिज्म, त्रिविम अप्रतिबिंबी त्रिविम समावयता, विवरिम समावयता या अप्रतिबिंबी त्रिविम समावयता। तो ये ऑप्टिकल आइसोमर्स जो इस तरह के होते हैं जिसमें कि एक दूसरे के ये मिरर इमेज नहीं होते हैं, दर्पण प्रतिबिंब नहीं होते हैं, डायस्टीरियो आइसोमर्स कहलाते हैं। और ये वाले जो होते हैं आइसोमर्स, इनको डायस्टीरियो आइसोमेरिज्म के अंतर्गत रखा जाता है। तो जिन यौगिकों में दो असमान एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु हो, पहले हमने पढ़ा सिमिलर, अब यहाँ असमान है, दोनों डिफरेंट है, तो असमान एसिमेट्रिक कार्बन परमाणु हो, वे चार तरह के मिरर इमेजेस के जोड़े में पाए जाते हैं। जैसे एग्जांपल हम देखेंगे टू थ्री, यहाँ दिख रहा है two three dibromobutanoic acid, C H three C H B R C H B R C double O H. अब यहाँ जो दो कायरल सेंटर्स हैं, पर इसमें यहाँ हाइड्रोजन है, सी डबल ओ एच है, यहाँ ब्रोमो ग्रुप है, पर ये वाला जो कार्बन सेंटर है यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ ब्रोमो है, पर यहाँ सी डबल ओ एच की जगह C H three methyl group आ गया, तो ये असमान हो गए, सिमिलरिटी नहीं है, डिसिमिलर हो गए। तो इस तरह ये इन्हें बोला जाता है डिफरेंट एकायरल सेंटर्स हैं, तो डायस्टीरियोमर्स, विवरिम समावयवी। अब इसका ये मिरर इमेज है, नेक्स्ट वाला सेकंड कंपाउंड, ये इसका प्रतिबिंब रूप है। पर अगर हम इसको देखें, दूसरा कंपाउंड अगर यहाँ पे सी डबल एच और यहाँ पे दोनों ब्रोमो ग्रुप सेम है, एक ही तरफ है और हाइड्रोजन एक तरफ है, तो ये इसका मिरर इमेज है। पर अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हो ब्रोमो और हाइड्रोजन, तो ये थर्ड कंपाउंड का मिरर इमेज जो है ये फोर्थ होगा, जिसमें कि ब्रोमो दोनों एक साइड है और हाइड्रोजन एक साइड है। तो परंतु अगर हम इसमें फर्स्ट कंपाउंड और सेकंड तो ठीक है मिरर इमेज है, प्रतिबिंब रूप है, पर और इनका जो बराबर मात्रा में मिक्सचर लिया जाए तो वो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, और ऐसा ही थर्ड एंड फोर्थ के साथ होगा। पर अगर फर्स्ट और थर्ड को लिया जाए, first this is and third one this one, तो ये दोनों जो होते हैं फर्स्ट और थर्ड, या फिर second and fourth, this one is second and this compound is fourth, तो सेकंड एंड फोर्थ को भी हम अगर लें और दोनों कंपाउंड्स की जो है मात्रा बराबर लेके अगर मिश्रण बनाए तो वो ध्रुवण घूर्णक होता है, मतलब ऑप्टिकली एक्टिव होता है। और मतलब फ़र्स्ट एंड थर्ड के या सेकंड एंड फोर्थ के जो ऑप्टिकल कैरेक्टर्स है, प्रकाशिक गुण है, वो तो भिन्न भिन्न होंगे, पर ऑप्टिकली एक्टिव होंगे। तो ऐसे जो पेयर्स है वो कहलाएँगे विवरण समावयवी, डायस्टीरियो आइसोमर्स। क्लियर हो गया? डायस्टीरियो आइसोमर्स कहलाएँगे या विवरिम समावयवी कहलाएँगे। अब यहाँ हम देखते हैं कि जो मिरर इमेजेस के फ़िज़िकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ हम देखें, भौतिक और रासायनिक गुण देखें तो समान होते हैं, परंतु जो प्रकाशिक गुण है, ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ है, वो जो है वो विपरीत होती है। परंतु अगर हम डायस्टीरियोमर्स को देखें, विवरिम समावयवियों के देखें, तो उसमें भौतिक और रासायनिक गुणों में भी अंतर होता है और प्रकाशिक गुण भी भिन्न भिन्न होते हैं। तो ये इसमें डिफरेंस पाया जाता है डायस्टीरियोमर्स में कि उनके फ़िज़िकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ में भी डिफरेंस होता है और प्रकाशिक गुण, ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ या ऑप्टिकल कैरेक्टर्स में भी डिफरेंस होता है। और इन, इनके जो प्रतिबिंब रूप होते हैं, एनेंशियोमर्स में होते हैं, इनमें दोनों कार्बन परमाणुओं के दो दो समूह इनमें समान है, जैसा कि हम देख रहे हैं, जबकि तीसरा जो ग्रुप है वो डिफरेंट प्रकृति का है। जैसे यहाँ पे ब्रोमो और हाइड्रोजन ये समान है, पर तीसरा ग्रुप यहाँ पे, तीसरा समूह जो है बदल गया है, एक में सी डबल ओ है, एक में सी एच थ्री ग्रुप है। तो इस तरह से जो है, जो पेयर्स होते हैं, तो ऐसे मिरर इमेजेस जिसमें पेयर के समान समूह एक ही ओर स्थित स्थित हो, जैसे कि ये फ़र्स्ट वाला कंपाउंड है, एक ही ओर स्थित है, तो उन्हें बोला जाता है एरिथ्रो एरिथ्रो पेयर। और अगर यह समान समूह विपरीत दिशा में स्थित हो, जबकि ये वाला है समान समूह विपरीत दिशा में स्थित है, तो उन्हें बोला जाता है थ्रियो पेयर। तो इस तरह के जो आइसोमर्स हैं वो हम आगे पढ़ेंगे, उनके एग्जाम्पल्स जो हैं आगे बता सकते हैं हम उसको, जिसमें कि एरिथ्रो और थ्रियो, जैसे उसका एग्जाम्पल एक है थ्री क्लोरो टू ब्यूटेनॉल। तो समान समूह है जिसमें कि दो समान समूह एक तरफ़ हो और दो समान समूह विपरीत तरफ़ हो। तो इस तरह से ये एग्जाम्पल्स हैं स्टीरियो आइसोमेरिज्म में। डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं और किस तरह से उनका जो है हम स्ट्रक्चर देख सकते हैं इसके थ्रू।
अब नेक्स्ट है दो असमान स्टीरियोजेनिक सेंटर वाले यौगिक, अर्थात डायस्टीरियोमर्स जो हमने बताया थ्रियो एंड इरिथ्रो डायस्टीरियोमर्स, उसको हम देखेंगे। तो वे ऑप्टिकल आइसोमर्स जो एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब नहीं है वो डायस्टीरियोमर्स कहलाते हैं, जैसा भी बताया। और इस प्रकार के जो रूप है उसमें हम अगर एग्जाम्पल देखें, ये दूसरा एग्जाम्पल हमने लिया है इसका।